चलिए बच्चों, अब हम बात करते हैं कि अमीनो एसिड को हम लोग on the basis of, on the basis of optical activity, on the basis of optical activity, optical activity के बेसिस पर अमीनो एसिड दो प्रकार का, एक ग्लाइसिन और एक other than glycine, other than glycine, other than glycine जो भी है, जो भी है टोटल जो भी है। अब बताओ ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर आप जानते हो क्या रहेगा वहां आर ग्रुप एच। अगर मान लो ये ग्लाइसिन है, अब आप ग्लाइसिन में क्या स्टीरियो सेंटर है, जल्दी बोलो, एक एक करके मैं पूछता जा रहा हूं। क्या एससी है, स्टीरियो सेंटर है? नहीं है। अगर स्टीरियो सेंटर नहीं है तो क्या कायरल कार्बन है? नहीं है। अगर कायरल कार्बन नहीं है तो जिसमें कायरल कार्बन होता है वो मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव होता है। और ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या होता है, जब उस पर plane polarised light, PPL, plane polarised light गिरेगी तो वो या तो राइट में उसको शिफ्ट करेगा या तो लेफ्ट में शिफ्ट करेगा, उसको रेस्पॉन्ड करेगा। लेकिन अगर उसके पास कायरल सेंटर नहीं है, अनसिमेट्रिकल सेंटर नहीं है, तो वो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रेस्पॉन्ड नहीं करेगा, मतलब वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है। इसका मतलब जिसमें जितना ज्यादा कायरल कार्बन वो उतना ज्यादा ऑप्टिकल एक्टिविटी रखता होगा। लेकिन ग्लाइसिन टाइप के अमीनो एसिड में कायरल कार्बन है ही नहीं, तो क्या यहाँ पर ऑप्टिकल एक्टिविटी होगा? नहीं होगा। मतलब ग्लाइसिन टाइप के जितने भी अमीनो एसिड हैं, मतलब यही है, वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है, वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नहीं है क्या? Chiral centre. अच्छा बताओ, अगर इसमें कायरल सेंटर नहीं है तो क्या इस ग्लाइसिन का स्टीरियो आइसोमर होगा? नहीं होगा। और स्टीरियो आइसोमर ही नहीं होगा तो क्या इनेंसियोमर होगा? नहीं होगा। अरे स्टीरियो आइसोमर होने के लिए स्टीरियो सेंटर का होना जरूरी है। स्टीरियो सेंटर मतलब कायरल सेंटर, कायरल कार्बन नहीं है, इसलिए तो ऑप्टिकल एक्टिविटी नहीं शो कर रहा है ना, क्योंकि कायरल कार्बन ही शो करता है ऑप्टिकल एक्टिविटी। ध्यान में रखो, कायरल कार्बन ही ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करता है। कायरल कार्बन है नहीं तो ऑप्टिकल एक्टिविटी कहां शो करेगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव हो गया। और इस, इस क्योंकि इसके अंदर स्टीरियो सेंटर नहीं है तो स्टीरियो आइसोमर नहीं है, इसका कोई स्टीरियो आइसोमर नहीं बनेगा। और जो स्टीरियो आइसोमर नहीं है तो इनेंसियोमर भी नहीं होगा, क्योंकि इनेंसियोमर तो होते ही स्टीरियो आइसोमर है। अब अगर हम ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर बनाए और उसके सामने मिरर रखें तो उसका मिरर इमेज कैसा होगा? ये देखो, ये मिरर इमेज है, ये क्या है? मिरर इमेज है।
ठीक है। और अगर इसको ऑब्जेक्ट मान लेते, इसको मिरर मान लेते, मतलब ये, ये मिरर, अ, इमेज, इमेज मान लेते, तो सीन सेम होता है। देखिए अगर मान लीजिए मैंने आपने मिरर रखा है यहाँ पे, तो उसका जो मिरर का इमेज बनने वाला है, क्या बनने वाला है, कार्बन यहाँ है, कार्बन यहाँ बन जाएगा, एन टू एन टू बन जाएगा। ये वाला एटम जो है, मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, इस कलर से, ब्लू से, अ, पिंक से लिखता हूँ। ये एच जो है, ये एच यहाँ पर इधर है तो आईने के जस्ट बगल में दिखेगा, और ये ब्लैक वाला एच जो है ये इधर आके दिखेगा। लेकिन यार अगर या, आप इस मिरर इमेज को उठा के, तो मैंने इसलिए दिखाया क्योंकि आपको पता चले कि दोनों एच अलग अलग एटम है, मिरर इमेज में पता चले। लेकिन आ, आप अगर इस मिरर इमेज को उठा के इसके ऊपर रखे, मिलान करने की कोशिश करोगे, सुपर इम्पोज करने की कोशिश करोगे, तो बताओ मिरर इमेज सुपर इम्पोजिबल है या नॉन सुपर इम्पोसिबल है? बोलो। कितनों को लगता है कि mirror image non super imposable है? कितनों को लगता है mirror image non super imposable है? अच्छा, आप सबको लग रहा है कि mirror image non super imposable है। मिरर इमेज सुपर इम्पॉसिबल है। नॉन सुपर इम्पॉसिबल तब होता जब यहाँ पर कोई दूसरा एटम होता। अब मैं बना रहा हूँ नॉन सुपर इम्पॉसिबल वाला। चलो, इन्होंने एस्पार्टिक एसिड वाला एग्जांपल लिया था, मैं एलेनिन का ले लेता हूँ, ठीक है। एलेनिन में मैं यहाँ जोड़ देता हूँ क्या, सी एच थ्री। क्या जोड़ देता हूँ मैं यहाँ, सी एच थ्री, ठीक है। अब आप यहाँ पे क्या रखो, सी एच थ्री इसके सामने आ जाएगा और इसका एच इधर खिसक जाएगा। अब आप इसको एज इट इज उठा के इसके ऊपर रखने की कोशिश करो। मिरर इमेज है ये, ये मिरर इमेज है किसका, एलेनिन का। अब आप एलेनिन के मिरर इमेज को इसके ऊपर उठा के रखो, सुपर इम्पोज नहीं होगा। ये है non super imposable, non super imposable, और ये है सुपर इम्पोसिबल मिरर इमेज। कितनों को समझ में आया super imposable और नॉन सुपर इम्पोसिबल? बाकी यार इसके बारे में आप बहुत डिटेल में पढ़ते हो ऑर्गेनिक में। आप इसको पूरे को उठा के यहाँ रखो ना, मैच खा जाएगा, कर जाएगा, सुपर इम्पोज हो जाएगा, और यहाँ नहीं होगा, ये भी बता दूँगा। तो कुल मिला के ग्लाइसिन आपको तो बस बायोलॉजी में इतना काम आएगा कि कौन optically active amino acid, answer is glycine. क्यों भाई? क्योंकि ऑप्टिकल एक्टिविटी कौन सा करता है, लिख लेना कहीं पर, optical activity chiral carbon show करता है। तो इसके पास ऑप्टिकल एक्टिविटी क्यों नहीं है, तो लिख लो due to absence of chiral carbon, due to absence of C star का मतलब होता है कायरल कार्बन। और इसके बारे में क्या लिखोगे, अदर देन ग्लाइसिन, इन सभी का बोलो यहाँ पर क्या स्टीरियो सेंटर प्रेजेंट है? यस। तो क्या इनेंसियोमर होगा, इनेंसियोआइसोमर होगा? यस, क्योंकि मिरर इमेज सुपर इम्पॉसिबल नहीं है तो इनेंसियोमर होगा। और ये चूंकि इसके पास ये स्टीरियो आइसोमर है, इसका मतलब इसके पास स्टीरियो सेंटर है, कायरल कार्बन है, इसका मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव है। तो आप इसके बारे में क्या बोलोगे, जितने भी अदर देन ग्लाइसिन होंगे तो आप क्या बोलोगे, ऑप्टिकली Optically active, optically active amino, amino acid, optically inactive amino acid due to, due to presence of chiral carbon. वही ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करता है, मतलब वही प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करता है, रेस्पॉन्ड करता है। तो अदर देन ग्लाइसिन जो भी है वो ऑप्टिकली एक्टिव है और ग्लाइसिन ऑप्टिकली इनएक्टिव है। ये बात कितनों को समझ में आ गई? बायोलॉजी में यही काम आने वाला है, ये बात कितनों को समझ में आ गई? क्लियर? अब बात आती है सर पीपीएल को, मतलब प्लेन पोलराइज्ड लाइट को कौन किधर रोटेट करेगा, इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ेंगे कहाँ, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, एक्सपेरिमेंट से समझाया जाएगा। यदि पीपीएल को राइट डायरेक्शन में शिफ्ट किया जाए, क्या बोला मैंने, प्लेन पोलराइज्ड लाइट को यदि पूरा का पूरा मॉलिक्यूल राइट डायरेक्शन में शिफ्ट कर दे तो पूरा मॉलिक्यूल कहलाता है डी फॉर्म। क्या कहलाता है? D form. और यदि पीपीएल को प्लेन पोलराइज्ड लाइट को लेफ्ट डायरेक्शन में शिफ्ट कर दे तो वो कहलाता है एल फॉर्म। यहाँ डी का मतलब है डेक्स्ट्रो और एल का मतलब है लीवो। और वो कौन राइट करेगा कौन लेफ्ट करेगा इसके बारे में आप जानकारी कहाँ लोगे? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, मैं नहीं बताने वाला है। इतना बस जरूर बताऊंगा कि यहाँ पे ये डी फॉर्म है और यहाँ पे ये एल फॉर्म है। अब बाकी ये पूरा स्ट्रक्चर आप पढ़ोगे वहां ऑर्गेनिक पढ़ाएंगे आपको सर, कौन डेक्स्ट्रो कौन लीवो, फिर दोनों का मिक्सर, रेसिमिक मिक्सर, वो सब आप पढ़ते हो वहां पे। कुल मिला के इतना बात समझो कि जो जो भी प्लेन पोलराइज्ड को राइट में शिफ्ट कर देगा वो डी फॉर्म, और जो जो करेगा लेफ्ट में वो एल फॉर्म। इसका मतलब अदर देन ग्लाइसिन जो भी होंगे उसके दो फॉर्म मिलेंगे, एक डी फॉर्म और एक एल फॉर्म। और यही डी फॉर्म और एल फॉर्म, डी फॉर्म और एल फॉर्म किसी भी एक सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला का जो दो अलग अलग स्ट्रक्चर होगा, एक डी फॉर्म एक एल फॉर्म, जो दोनों में अलग अलग अरेंजमेंट है, देख रहे हो आप अरेंजमेंट अलग अलग है। तो यही डी फॉर्म और एल फॉर्म आपस में स्टीरियो आइसोमर होंगे, यही डी फॉर्म एल फॉर्म आपस में स्टीरियो आइसोमर होंगे, यही आपस में इन एनसीओ आइसोमर होंगे। कितनों का समझ में आ गया? हाथ खड़ा करो, कितनों का समझ में आ गया? मतलब ग्लाइसिन को छोड़ के जितने भी अमीनो एसिड हैं सभी के दो स्ट्रक्चर पॉसिबल हैं, एक डी फॉर्म और एक एल फॉर्म। वो जब पीपीएल डालोगे तब पता चलेगा कि डी फॉर्म है या एल फॉर्म है, लेकिन पॉसिबल दो स्ट्रक्चर है उसका। ये है अमीनो एसिड दो प्रकार का on the basis of optical activity. ले लीजिए स्क्रीनशॉट, नोट्स में सारा मैटर लिखा हुआ है, नोट्स में सारा मैटर लिखा हुआ है। अब इसके आगे की चर्चा करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम अमीनो एसिड को खत्म करके प्रोटीन में घुस जाएंगे। क्लियर? तो आप आज क्या कीजिएगा, आज केवल नोट्स अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। और मैं आपको आज होमवर्क भेज दूंगा बायोमोलिक्यूल में, जहां तक मैंने पढ़ा दिया वहां तक का सॉल्व करने के लिए। और फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग प्रोटीन में घुस जाएंगे, परसों प्रोटीन को खत्म करके फिर कार्बोहाइड्रेट में जाएंगे, ठीक है। चलिए, यहां तक अगर किसी को कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं एक बार जल्दी से पूछ लेता हूँ। अभिषेक, Iran, Jyoti,
No sir.
Riva,
No sir.
Naveen,
No sir.
Shivanand,
No sir.
Abhishek सो गया? ठीक है, गुड नाइट, जाओ। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।